दोस्तों नमस्कार, आज का ये वीडियो मैं उन लोगों के लिए बना रहा हूँ, वो सभी बिगनर्स के लिए बना रहा हूँ जिनके मैसेजेस कंटिन्यू मुझे कमेंट्स आ रहे थे कि सर बाइनेंस के में ट्रेडिंग कैसे कर सकते हैं, क्या है उसके पूरे फीचर्स, उसके बारे में आप मुझे समझाइए। तो उन सभी लोगों के लिए ये वीडियो है और इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि बाइनेंस के सारे फीचर्स के बारे में हम लोग बात करेंगे और लास्ट में किसी भी क्रिप्टो कॉइन को आप कैसे बाई कर सकते हैं, कैसे सेल कर सकते हैं, स्टॉप लॉस कैसे लगाना है, ऑर्डर्स कैसे लगाना है, limit orders, target price order and finally one cancel other order, जिसके बारे में काफ़ी क्वेरी मुझे आई थी, तो उन सभी ऑर्डर्स के ऊपर चर्चा करेंगे। स्क्रीन पर आप लोग देख सकते हैं बाइनेंस का एप्लीकेशन मैंने लॉगिन किया हुआ है यहाँ पर, और सबसे ऊपर में जो यहाँ पर रन हो रहा है ये एक प्रकार का बैनर है जहाँ पर बाइनेंस के द्वारा कोई भी नई अपडेट आती है तो यहाँ पर आपको शो होती है। जस्ट नीचे में पांच यहाँ पर ऑप्शंस दिए हुए हैं, home, market, trade, futures and wallet. तो वन बाय वन हम लोग सभी के बारे में जान लेंगे। होम आप लोग देख ही सकते हैं, यहाँ पर होम स्क्रीन आप लोगों के सामने है, ज़्यादा कुछ है नहीं चीज़ें। और सेकेंड ऑप्शन है यहाँ पर मार्केट का, तो मार्केट के ऊपर मैं क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि कुछ और ऑप्शंस हमारे सामने आ गए हैं। जैसे पहला ऑप्शन है स्पॉट का, तो स्पॉट का मतलब क्या है मैं आप लोगों को बता देता हूँ। स्पॉट का मतलब है कैश ट्रेडिंग। जैसा कि हम लोग नॉर्मल मार्केट में जितने पैसे हम लोग डालते हैं और उतने ही कॉइन या शेयर्स बाई करते हैं, तो ये एक प्रकार का कैश ट्रेडिंग है जिसे स्पॉट के नाम से यहाँ पर बाइनेंस के एप्लीकेशन पर जाना जाता है। यहाँ पर जैसे मैंने पेयर में लगा रखा है, यहाँ पर काफ़ी सारे कॉइन्स आप लोग देख सकते हैं जो कि बीएनबी बाइनेंस कॉइन के पेयर में है। वहीं पर अगर आपको बिटकॉइन के पेयर में कोई भी कॉइन बाई या सेल करना है तो यहाँ बीटीसी के ऊपर क्लिक कर लीजिए। ऑल्ट कॉइन का भी पेयर है, यूएसडीटी का भी पेयर है, तो यहाँ पर काफ़ी ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। अगर आप एक बिगिनर हैं तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि आप लोग कोई भी कॉइन सिर्फ यूएसडीटी के पेयर में ही बाई करें, क्योंकि वहां लिक्विडिटी काफ़ी ज़्यादा होती है और किसी भी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम बाई सेल में नहीं होती। सेकेंड ऑप्शन यहाँ पर स्पॉट के बगल में आप लोग देख सकते हैं फ्यूचर्स का दिया हुआ है, तो फ्यूचर ट्रेडिंग से रिलेटेड जो भी जानकारी है इसके ब्याप में मैं आप लोगों के लिए एक नया वीडियो लेकर आऊँगा। फिलहाल हम लोग ये वीडियो सिर्फ बिगनर्स के लिए बना रहे हैं जिसमें कैश ट्रेडिंग पर बात करेंगे। तो फ्यूचर में भी जो कॉइन्स ट्रेड होते हैं यहाँ पर आप देख सकते हो कि कितने सारे कॉइन्स हैं जो कि फ्यूचर में ट्रेड हो रहे हैं। एंड थर्ड ऑप्शन है जोन्स का, तो यहाँ पर जोन्स में आप कुछ कॉइन्स देख सकते हो जो कि कैटेगरी वाइज आपको दिखाई देंगे। तो बात कर लेते हैं स्पॉट के बगल में जो सबसे पहला ऑप्शन है फेवरेट्स का, तो ये एक प्रकार की आपकी वॉच लिस्ट है जो आप जिस भी कॉइन में बाई या सेल करना चाहते हैं उसे आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, या कोई भी बाई बाई या सेल करके रखा हुआ है पहले से आपने कोई भी कॉइन, तो उसे आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। ऐड कैसे करना है वॉच लिस्ट में ये मैं आपको बता देता हूँ। तो सिंपली आपको या तो स्पॉट के ऊपर क्लिक कर लेना है और कोई भी कॉइन, जैसे पहले ही कॉइन दे रहा है बिटकॉइन का, तो इसके ऊपर हम क्लिक कर लेंगे और क्लिक करते ही ये ऊपर कॉर्नर में जो स्टार का बटन शो कर रहा है इसके ऊपर हम लोग को क्लिक कर देना है। ये येलो कलर में आ गया स्टार, अभी हमें इसे बैक कर लेना है। बैक करने के बाद फेवरेट्स में चले जाएंगे। फेवरेट्स में जाने के बाद आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर बिटकॉइन यूएसडीटी के पेयर में हमने जो अभी फेवरेट्स में ऐड किया वो यहाँ पर शो कर रहा है। इसके अलावा आप कैसे ऐड कर सकते हैं, डायरेक्टली यहाँ ऊपर में सर्च का ऑप्शन है, यहाँ पर कोई भी कॉइन जैसे आपको सर्च भी कर सकते हैं। मैं आपको शिबा इनू को सर्च करके दिखा देता हूँ। ये Shiba Inu coin first option दिख रहा है, इसके लास्ट कॉर्नर में आपको ये स्टार का बटन दिख रहा है, उसके ऊपर हमें क्लिक कर देना है और बैक कर लेना है। बैक करते ही आप लोग देख सकते हैं कि शिबा इनू कॉइन जो है वो भी हमारे वॉच लिस्ट में ऐड हो चुका है फाइनली। अब बात कर लेते हैं तीसरे ऑप्शंस की, जो कि नीचे मार्केट्स के जस्ट बगल में ट्रेड्स का ऑप्शन दिया हुआ है, उसके ऊपर हम लोग क्लिक कर लेते हैं। ट्रेड्स के ऊपर क्लिक करते ही यहाँ पर आपको spot, margin, fiat, P2P ये ऑप्शंस दिए हुए हैं। स्पॉट का मीनिंग मैंने आपको ऑलरेडी बता चुका है, कैश ट्रेडिंग होती है। मार्जिन ट्रेड मींस आप लोग में से बहुत सारे लोग होंगे जो इस नाम से अवेयर होंगे। हम अगर सौ रुपये डालते हैं तो उसके बिहाफ में हमको कुछ और मार्जिन दी जाती है बाइनेंस की तरफ से, वो एक प्रकार से मार्जिन ट्रेड कहलाती है। मान लीजिए आपने सौ रुपये डाला और बाइनेंस की तरफ से सौ रुपये ऐड हो गया आपको, तो दो सौ रुपये के लिमिट में आप यहाँ पर ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। फिएट और P2P से रिलेटेड मैंने एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से जाकर आप लोग देख सकते हैं। और फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर कन्वर्ट का है, तो कन्वर्ट के ऑप्शन में यहाँ पर आप किसी भी पर्टिकुलर कॉइन को दूसरे कॉइन में यहाँ पर कन्वर्ट कर सकते हैं, तो ये ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है। एंड उसके बाद बात कर लेते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की, जो कि है फ्यूचर्स। फ्यूचर्स जैसे कि मैंने आपको बताया, फ्यूचर्स थोड़ा सा अभी आप लोगों के लिए कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, तो इससे रिलेटेड मैं एक अलग वीडियो आप लोगों के लिए बना दूंगा। पहले आप लोग बेसिक चीज सीख लीजिए। एंड फाइनली बात कर लेते हैं लास्ट ऑप्शन वॉलेट की। तो वॉलेट के ऊपर क्लिक करते ही आप लोगों को सबसे पहले टोटल वैल्यू आपके वॉलेट की यहाँ पर दिखाई दे देगी, जो कि आप लोग देख पा रहे होंगे। मेरी जो वॉलेट की टोटल वैल्यू 63 डॉलर के अराउंड है। उसी के नीचे आप लोग आते जाएंगे तो यहाँ कैटेगरी वाइज भी आप लोग देख सकते हैं कि आपके जो फंड है वो कहाँ कहाँ पर आपको शो कर रहे हैं। स्पॉट में आप देख सकते हैं नीचे अगर पूल में कुछ पड़ा हुआ तो आपको वहां पर दिखेगा। उसके बाद यहाँ पर क्रॉस मार्जिन फंडिंग वगैरह में अगर आ, आपका कुछ फंड पड़ा हुआ तो वहाँ दिखेगा। उसके अलावा इंडिविजुअली देखना है तो ओवरव्यू के जस्ट बगल में स्पॉट है, स्पॉट के ऊपर क्लिक कर लीजिए, देन फंडिंग के ऊपर क्लिक कर लीजिए, देन मार्जिन के ऊपर क्लिक कर लीजिए। यहाँ से आप लोग इंडिविजुअली भी देख पाएंगे। तो अब बात कर लेते हैं कि ट्रांजैक्शन करना कैसे है। तो ट्रांजैक्शन करने के लिए सबसे पहले हमें मार्केट के ऊपर आना होगा। मार्केट के ऊपर आने के बाद कोई भी एक हमें कोई भी एक कॉइन सेलेक्ट करना पड़ेगा जो कि हमें परचेस करना है। तो मैं यहाँ बाइनेंस का जो कॉइन है उसे परचेस करके और सेल करके आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। इसके ऊपर हमें सिंपली क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही एक ऑर्डर विंडो ओपन हो जाएगा जहां पर आप लोग जो कॉइन है उसका पर्टिकुलर प्राइस क्या चल रहा है वो देख पाएंगे। उसके बाद यहां पर चार्ट ओपन हो जाएगा। चार्ट आप अपने अकॉर्डिंग यहां सेट कर सकते हैं, फोर आवर्स के टाइम फ्रेम में, फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम में, वन आवर के टाइम फ्रेम में, वन डे के टाइम फ्रेम में। उसके नीचे यहाँ पर कुछ हेल्पिंग टूल दिए हुए हैं जो कि आप लोग यहाँ देख सकते हैं। Moving average, volume, MACD, RSI, यहाँ पर आप जो भी लगे आपको यहाँ पर सेट कर सकते हैं। तो इसे भी आप अपने अकॉर्डिंग जो भी आपका रिक्वायरमेंट हो ये देख सकते हैं। उसके बाद थोड़ा सा नीचे आएंगे तो ऑर्डर बुक आपको आपके सामने दिख जाएगी। टोटल बिड और आस्क प्राइस यहाँ पर क्या चल रहा है वो दिख जाएगा आपको। इसके बाद हम लोगों को सिंपली करना क्या है, बाई के ऊपर क्लिक कर लेना है। बाई के ऊपर क्लिक करके मैं दिखा देता हूँ आपको। रेट जो भी रहेगा वो लिमिट प्राइस आप लोग सेट कर सकते हैं। लिमिट प्राइस का मतलब अगर कोई भी शेयर आप अपने मन चाहे रेट में परचेस करना चाहते हैं तो वो रेट आप यहाँ पुट कर सकते हैं। मान लीजिए अभी रेट चल रहा है 554.20, अब ये शेयर मुझे 550 के रुपीस में बाई करना है तो मैं यहाँ 550 लगाऊंगा। देन उसके बाद कितने अमाउंट का बाई करना है या कितने यूएसडीटी का बाई करना है तो मैं यहाँ पर 10 यूएसडीटी कर देता हूँ। उसके बाद हमें सिंपली करना क्या है, बाई बीएनबी के ऊपर क्लिक कर देना है। बाई बीएनबी के ऊपर क्लिक करते ही, बाई के ऊपर क्लिक करते ही आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर ऑर्डर सक्सेसफुली प्लेस्ड हो चुका है और ये ऑर्डर फिलहाल ओपन है। तो ये ऑर्डर तब एग्जीक्यूट होगा जब बाइनेंस का जो प्राइस अभी 554 चल रहा है वो 550 के रेट में आएगा, तो अदरवाइज ये ऑर्डर पेंडिंग रहेगा। अब मैं मार्केट रेट में कैसे परचेस करना है वो करके आपको दिखा देता हूं। तो पहले हम लोग कैंसिल कर लेंगे ऑर्डर। ऑर्डर कैंसिल हो चुका है। देन अभी रेट चल रहा है 554.20, तो 554.20 या तो आप इसे सेट सेट कर सकते हैं या मार्केट के ऊपर क्लिक कर दीजिए। मार्केट रेट जो भी चलते रहेगा वो ऑटोमेटिकली ले लेगा। अब मैं यहाँ पर 11 यूएसडीटी डॉलर डाल देता हूँ और बाई बीएनबी के ऊपर क्लिक कर लेते हैं हम लोग। तो बाई बीएनबी के ऊपर क्लिक करते ही आप लोग देख सकते हैं, हम लोग वॉलेट में जाके मैं आपको दिखा देता हूँ, सक्सेसफुली का मैसेज भी हमें आ चुका है।
तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं बीएनबी जो हमारे पास पहले कम थे, अब वो बीएनबी हमारे पास अच्छी खासी क्वांटिटी में आ गए हैं। तो ये है वो आप लोग देख सकते हैं। एंड फाइनली बैक कर लेते हैं। अब मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ इस शेयर में स्टॉप लॉस कैसे मेंटेन करना है। तो सिंपली हम बीएनबी के ऊपर क्लिक कर लेंगे। बीएनबी के ऊपर क्लिक करने के बाद सेल का ऑप्शन जो दे रहा है नीचे, इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। इसके बाद मार्केट की जगह हमें स्टॉप लिमिट का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। स्टॉप लिमिट सेलेक्ट करने के बाद हमें यहाँ पर प्राइस डालना है। तो अभी प्राइस चल रहा है 553.7, तो हम यहाँ पर डाल लेंगे 552 एंड 551.5। एंड कितना बीएनबी हमें सेल करना है, तो 100% बीएनबी हमें सेल करना है। सेल करने के बाद हमें नीचे सेल बीएनबी का जो ऑप्शन दे रहा है इसके ऊपर हमें क्लिक कर लेना है। आप देख सकते हैं यहाँ कंफर्म करना पड़ेगा ऑर्डर। ऑर्डर कंफर्म हो चुका है, यहाँ पर लग चुका है ऑर्डर। ऑर्डर ओपन है फिलहाल, आप लोग देख सकते हैं। ये जैसे ही 552 की रेंज में आएगा यहाँ पर कंडीशन अप्लाई हो जाएगी। तो इस तरीके से आप यहाँ पर स्टॉप लॉस लगा सकते हैं किसी भी कॉइन में। अब बैक कर लेते हैं। अब मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ वन कैंसल अदर ऑर्डर कैसे लगता है। तो सिंपली हम यहाँ पर स्टॉप लिमिट की जगह OCO one cancel other के ऊपर क्लिक कर लेंगे। वन कैंसल अदर का मीनिंग मैं बता देता हूं, आप टारगेट प्राइस और stop loss price same time में यहाँ पर पुट कर सकते हैं एक ऑर्डर में। इस, इसका मतलब ये है अगर आपका टारगेट हो जाता है तो स्टॉप लॉस जो आपने लगा रखा है वो कैंसिल हो जाएगा ऑटोमेटिकली, और आपने अगर स्टॉप लॉस आपका हिट हो जाता है तो आपका टारगेट कैंसिल हो जाएगा ऑटोमेटिकली। तो ये भी मैं आपको लगा के दिखा देता हूँ। यहाँ पर सिंपली हमें पहले टारगेट प्राइस सेट करना होगा। तो यहाँ टारगेट हम लोग सेट कर लेते हैं 560 का। देन स्टॉप लॉस हमें सेट करना होगा, तो यहाँ 550 एंड 549.5 का स्टॉप लॉस लगा दिया हमने। 100% जो हमारे पास बीएनबी है उसको सेल के लिए हम लोग ये ऑर्डर लगा रहे हैं। तो इतना करने के बाद हमें सिंपली सेल बीएनबी के ऊपर क्लिक कर लेना है और कंफर्म कर देना है। कंफर्म करते ही आप लोग देख सकते हैं दो ऑर्डर आप लोगों के सामने दिख रहे हैं, एक स्टॉप लॉस का ऑर्डर है और दूसरा आपका टारगेट का ऑर्डर है। तो जैसे ही एक ऑर्डर एग्जीक्यूट होगा दूसरा ऑर्डर ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जाएगा। ये बेनिफिट है ओसीओ ऑर्डर के। और फाइनली मैं आप लोगों को बता देता हूं कि किस तरीके से आप अपना टारगेट प्राइस सिंपली सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर सिंपली हमें लिमिट ऑर्डर सेट कर लेना है और टारगेट प्राइस जो भी आपको लगता है, मैं 560 का लगा के दिखा देता हूं आपको। 560 का लगा के सेल बीएनबी के ऊपर क्लिक करना है। 100% यहाँ सेलेक्ट कर लीजिए जितना भी बीएनबी आपको सेल करना है। और ये आप देख सकते हैं कि टारगेट प्राइस मेरा लग चुका है 560 का। अब जैसे ही ये 560 आता है बाइनेंस का कॉइन का रेट, तो यहाँ पर वो ऑटोमेटिकली सेल हो जाएगा। तो ये थे पूरे ऑर्डर्स। अब सेल कैसे करना है फाइनली मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ।
तो सेल करने के लिए सिंपली मैं मार्केट को सेलेक्ट कर लेता हूँ, जो भी मार्केट प्राइस होगा उसमें सेल हो जाएगा। और यहाँ पर 100% जो भी BNB हमारे पास अवेलेबल है उसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और सेल BNB के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। तो आप लोग यहाँ देख सकते हैं फंड्स के फंड्स में मैं चले जाता हूँ। आप देख सकते हैं जहाँ पर BNB 26 डॉलर का शो कर रहा था वहाँ पर पूरे के पूरे BNB यहाँ खाली हो चुके हैं, पूरा BNB सेल हो चुका है। तो ये पूरा तरीका है किस तरीके से आप बाइनेंस के एप्लीकेशन को ऑपरेट कर सकते हैं, किस तरीके से आप यहाँ पर ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। बहुत ही इजी है, बहुत ही आसान तरीका है। फंड विड्रॉल और फंड डिपॉजिट का जो वीडियो है मेरे चैनल पर आप लोगों को मिल जाएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। फिलहाल वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you, thank you so much for watching.